आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे 36 CONVOCATION के बारे में। इग्नू की तरफ से 36 CONVOCATION के ऊपर एक नया NOTICE जारी किया गया, जिसमें आपके लिए DEGREE के ऊपर एक नई जानकारी दी गई है कि किस तरीके से आपको DEGREE मिलने वाली है और आपके लिए 36 CONVOCATION में क्या-क्या होने वाला है। तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन सभी STUDENTS के लिए जो कि 36 CONVOCATION को अटेंड करने वाले हैं। इसका मतलब जिनका भी exam December 2021 या फिर जून 2022 में कंप्लीट हुआ है और उन्होंने 36 CONVOCATION के लिए रजिस्ट्रेशन किया है। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इग्नू से रिलेटेड सभी तरीके की जानकारी आपको मेरे चैनल पर जरूर मिलती है। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये पोस्टर है जो कि इग्नू की तरफ से रिलीज किया गया है 36 CONVOCATION के लिए। इसमें काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है। सबसे पहले तो ये बताया गया है कि आपका जो 36 CONVOCATION है वो 3 अप्रैल 2023 को जारी किया जाएगा, यानी कि 3 अप्रैल 2023 को आपका 36 CONVOCATION होने वाला है। उसके बाद बताया गया है कि आप सभी को CONVOCATION के लिए रजिस्टर करना है, यानी कि जितने भी स्टूडेंट हैं जो भी एलिजिबल हैं CONVOCATION के लिए वो इस वेबसाइट के लिंक पर जाकर अपने लिए रजिस्टर कर सकते हैं अगर उनको DEGREE, diploma, certificate जो है वो चाहिए। आगे जो जानकारी दी गई है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसमें बताया गया है and get your digital degree on the day of the convocation, यानी कि आपका जो CONVOCATION जिस दिन होगा उसी दिन आप डिजिटल DEGREE जो है वो हासिल कर पाएंगे। डिजिटल DEGREE इस तरीके से होती है कि आपका ऑनलाइन जो है आप ऑनलाइन उस जो DEGREE है उसको ले पाएंगे और वो पूरी तरीके से वैलिड रहेगी, यानी कि कहीं पर भी आपको ज़रूरत है कहीं पर भी उसको दिखाने के लिए तो आप उस डिजिटल DEGREE को भी दिखा सकते हैं। तो CONVOCATION जिस दिन होगा उसी दिन आपको डिजिटल DEGREE भी मिल जाएगी। जैसा कि अभी तक क्या होता था, अभी अगर हम 35th CONVOCATION तक की बात करें तो इस तरीके से होता था कि जो स्टूडेंट अटेंड करेंगे CONVOCATION उनको तो मिल जाएगी हाथों हाथ DEGREE उनके हाथ में ही, ठीक। और बाकी स्टूडेंट जो है वो उनको 30 दिन का वेट करना पड़ता है, जो डिसाइड करते हैं कि वो CONVOCATION में नहीं आएंगे, उनको उनके घर में DEGREE चाहिए, तो उनको 30 दिन का वेट करना पड़ता है। उस 30 दिन के अंदर उनकी DEGREE जो होती है उनके जो एड्रेस उनकी तरफ से बताया गया है उस एड्रेस में उनकी DEGREE उन तक पहुंचा दी जाती है। लेकिन अब कहा जा रहा है 36 CONVOCATION में कि सभी स्टूडेंट जिस दिन CONVOCATION होगा उसी दिन डिजिटल DEGREE को डाउनलोड कर पाएंगे। आगे बताया जा रहा है the university is going to distribute degrees in digital form through blockchain technology, यानी कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के जरिए आप सभी को डिजिटल DEGREE जो है वो दी जाएगी। ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या होती है? ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी एक तरह की डिजिटल डाटा स्टोर किया जाता है ऑनलाइन कि उसमें आप चेंज नहीं कर सकते, यानी कि एक बार उसको सेट कर दिया गया है तो उसमें फिर किसी भी तरीके का कोई आप, अ, उसको देख सकते हैं, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और आप चाहें तो उसको कहीं पर भी किसी को भी सेंड कर सकते हैं। ठीक, यानी कि आप दिखा सकते हैं कि ये मेरे पास डिग्री है, लेकिन उसमें किसी तरीके का आप बदलाव नहीं कर सकते। उसको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी कहा जाता है। ऑनलाइन जो पेमेंट वगैरह होती हैं वो भी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के जरिए ही होती है, जिसमें आप कोई बदलाव नहीं कर सकते, कोई अपनी तरफ से कोई चेंज नहीं कर सकते, लेकिन आप उसको देख सकते हैं और वो इंफॉर्मेशन जो है वो ऑनलाइन स्टोर रहेगी, आप जब चाहे उसको देख सकते हैं। तो डिजिटल टेक्नोलॉजी, आपकी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के जरिए डिजिटल डिग्री जो है वो स्टोर कर दी जाएगी, जिसको आप देख पाएंगे और उसको ले पाएंगे। डिस्ट्रीब्यूट, इस बार जो यूनिवर्सिटी है वो डिजिटल डिग्री को डिस्ट्रीब्यूट करेगी। Blockchain supported distribution of degree will ensure faster submission and authentication of degrees through the digital DigiLocker. यानी कि जो ब्लॉकचेन सपोर्टेड ये डिजिटल डिग्री जो बांटी जाएगी उससे काफी अच्छी तरीके से एक तो जल्दी जल्दी आप सभी को डिग्री मिल जाएगी, उसके बाद उसकी ऑथेंटिसिटी ऑथेंटिकेशन यहाँ पे भी कोई किसी तरीके का सवाल नहीं होता, यानी कि वो पूरी तरीके से वैलिड होगी और हर तरीके से वो वेरीफाइड होगी और आप उसको डिजी लॉकर में संभाल के रख सकते हैं। तो ये जानकारी दी जा रही है। साथ में ये भी बताया गया है कि जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है उसके बारे में उनको बताया गया था कि 20 मार्च दो हज़ार दो हज़ार तेईस तक लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन करने की कॉन्वोकेशन में। जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि December 2022, December 2021 में जिनका कोर्स कंप्लीट हुआ है या फिर जून 2022 में जिनका कोर्स कंप्लीट हुआ है वो 36 कॉन्वोकेशन में रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल है और उनके लिए जो लास्ट डेट है एलिजिबल रजिस्ट्रेशन करने की वो है आपकी 20 मार्च 2023। तो तब तक आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है और आपको जो डिजिटल डिग्री है वो कॉन्वोकेशन के दिन यानी कि 3 अप्रैल 2023 को ही दे दी जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।